हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ सभी अच्छे होंगे। Railway एनटीपीसी का नोटिफिकेशन अपडेट होते ही एक समस्या बहुत सारे स्टूडेंट्स के साथ आ गई है। वो समस्या है दो डिग्री एक साथ। अभी हाल फिलहाल में बहुत सारे बच्चों ने एएलपी का फॉर्म भरा, टेक्नीशियन का फॉर्म भरा, जेई का फॉर्म भरा, परंतु जैसे ही एनटीपीसी का नोटिफिकेशन आया मैक्सिमम स्टूडेंट जिनके साथ परेशानियां थी अब आकर ये परेशानियां बाहर आ रही हैं। फिर हम करें तो क्या करें, क्योंकि पहले वाली स्थिति तो है नहीं। ये Video उन बच्चों के लिए है जिनके पास दो डिग्री आपस में टकरा रही हैं, जैसे आईटीआई का ग्रेजुएशन से टकरा रहा हो या फिर डिप्लोमा का ग्रेजुएशन से टकरा रहा हो या कोई भी दो डिग्री आपस में टकरा रही हो और उस डिग्री का आप यूज किए हो या यूज करना है आगे जाके। और जिस तरीके से आप देखें डिजी लॉकर जो है, डिजी लॉकर की बात आ रही है कि डिजी लॉकर में सबका डॉक्यूमेंट रहेगा, उसी के आधार में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। जैसे ही डिजी लॉकर की बात सामने आई तो मन में डर सा उत्पन्न होना स्वाभाविक है। ऐसी परिस्थिति में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण है और इस पर आपको गौर करना ही चाहिए और किसी बहकावे में भी आपको नहीं आना चाहिए, क्योंकि इससे रिलेटेड बहुत वीडियोस हैं और सब अपने अपने तरह से अपनी बातों को रख रहे हैं। कुछ सही भी है और कुछ थोड़ा सा बहुत तोड़ के थोड़ा गलत और थोड़ा सा सही गलत तरीके से बोल रहे हैं। अब सही क्या है गलत क्या है ये फैसला तो आपको ही लेना है। तो अब वो रूल्स क्या है कि भैया की क्या रेगुलर, दोनों रेगुलर डिग्रियां हैं। अब दो रेगुलर डिग्री ऐसी भी हो सकती हैं कि एक दिन की शिफ्ट में है और एक इवनिंग शिफ्ट में करी है। क्या सर ये मान्य है? सर हमने डिग्री करी तो है पर एक हमने रेगुलर से करी है, एक कोरस्पॉन्डेंस से करी है, क्या ये मान्य है? तो किस जगह पर क्या मान्य है और अगर मान्य नहीं है तो हमें क्या करना होगा, इस सारी बातों पर हम बात करने लगेंगे कि डिजी लॉकर क्या है, railway digilocker में डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए क्यों कहा, दो डिग्री वाले बच्चे के साथ क्या होगा, आगे बच्चों के साथ क्या होगा, ये सारी चीज़ों पे हम बात करने वाले हैं। तो बच्चों सारी चीज़ों पे बात करते हैं, परंतु जैसा कि आप सभी को पता है अभी हाल फिलहाल में अगर मैं बात करूं जितने भी एग्जाम निकले आईटीआई बेस पर आपने भर पाए, जैसे एएलपी भर दिया, टेक्नीशियन भर दिया, ग्रुप डी भी आप आगे जाके आईटीआई बेस पर भर पाओगे। पर अब कुछ एग्जाम ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन बेस्ड पर भरे जाएंगे। अब कोई दिक्कत थोड़ी, आपने ग्रेजुएशन करके आप भर सकते हो। आप जैसे ग्रेजुएशन लेवल पे एनटीपीसी का है, एक अंडर ग्रेजुएट लेवल है, इसमें तो चलो कोई दिक्कत भी नहीं है, पर जो ग्रेजुएशन बेस्ड वाला है जिसमें पांच कैटेगरी हैं लेवल फाइव सिक्स की, यहाँ आपको दिक्कत आ सकती है। कब? अगर आपने दोनों पैरेलल में करी हो, आईटीआई और ग्रेजुएशन। एक बात और बच्चों इसमें ध्यान से आपको सुननी पड़ेगी। देखिए अगर आप आईटीआई करते हो तो आईटीआई एक टेक्निकल डिग्री हो जाती है आपकी, और आईटीआई अगर टेक्निकल है तो टेक्निकल पार्ट आपको रेगुलर ही करना पड़ता है, क्योंकि आप घर बैठे बैठे टेक्निकल चीज़ नहीं सीख सकते। तो ये एक नियम है कि टेक्निकल रेगुलर ही होगी। तो टेक्निकल के साथ साथ आप कुछ भी कर रहे हो रेगुलर से तो वो दिक्कत क्रिएट करेगा ही करेगा, ठीक है। तो टेक्निकल तो रेगुलर से कराई होगा। तो जिसने भी ग्रेजुएशन कर रखी है अब वो समझना होगा ग्रेजुएशन कैसे कैसे करिए। तो तीन चार तरीके से ग्रेजुएशन बच्चा कर रहा होता है। मैं आपको जैसे कि बताता हूँ, वो कोरस्पॉन्डेंस से करता है। कोरस्पॉन्डेंस यानी जिसे हम डिस्टेंस एजुकेशन भी कहते हैं, यानी आप घर बैठे बैठे एक डिग्री कर रहे होते हो, डिस्टेंस एजुकेशन, आपको सब नाम पता ही होंगे अगर आपने पढ़ाई करी है तो। अब उस केस में क्या होता है कि यूजीसी को आपको एक ईमेल भेजना होगा जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने जाओगे, जब आपके साथ दिक्कत बने तो। वैसे नहीं बने तो भगवान की दुआ से अच्छा, पर दिक्कत बनती है तो आपको यूजीसी को एक मैसेज ईमेल डालना होगा। वो 2022 के बाद एक रूल आया था कि ठीक है, अगर आपने एक नॉर्मल डिग्री कर रखी है रेगुलर, जैसे आईटीआई वगैरह कर ली और ग्रेजुएशन वगैरह कोरस्पॉन्डेंस, या कोई भी दो चीज़ें हैं जिसमें से एक रेगुलर और एक कोरस्पॉन्डेंस है तो मान्य है। परंतु बहुत सारी ऐसी संस्था हैं, अब वो संस्था Railway भी हो सकती है या कोई और भी हो सकती है, उनके ऊपर भी डिपेंड करता है वो इस चीज़ को मान्य करती है कि नहीं करती। उधर से ईमेल यूजीसी ने अप्रूव कर देंगे आपको, क्योंकि उन्होंने तो रूल निकाल रखा है कि आप अप्रूव हो, आप एलिजिबल हो, आप जाके अपनी जॉब ले सकते हो। परंतु जिस संस्था में आपने फॉर्म भरा है वो संस्था इसे मान्य करती है नहीं करती, ये भी सोचने वाली बात होगी। बहुत सारी स्टेट लेवल पर वैकेंसी होती है, बहुत सारी सेंट्रल लेवल पे, शायद सेंटर वाले मान जाए तो स्टेट वाले ना माने, तो वो डिपेंड करता है किस तरह की जॉब की आप तैयारी कर रहे हो या कौन से वाला आपने फॉर्म भरा है। तो देखिए गड़बड़ तो होने के चांसेस यहाँ पर भी पूरे हैं। दूसरी चीज़ अगर हम आ जाते हैं कि आपने दोनों एक करी है रेगुलर और दूसरी भी रेगुलर, पर एक आपने करी है मेरे भाई कैसे, एक आपने मॉर्निंग वाले शिफ्ट में करी है और एक इवनिंग शिफ्ट में, एक आपने मॉर्निंग में करी है और एक आपने इवनिंग में, तो ये भी आपकी मान्य होती है। परंतु देखिए सामने जो संस्था है उसका नहीं भरोसा, बट हाँ ये जो रूल्स हैं, रूल्स कहते हैं ये दोनों भी मान्य है। इसके लिए भी आप आगे जाके अगर कभी दिक्कत बनती है तो ईमेल वगैरह करके यूजीसी को आप इसके लिए अप्रूवल ले सकते हो। तो ये भी मानने के भाई दिन में हमने ये पढ़ाई कर ली, शाम को ये कर ली, हमारे पास टाइम था, बहुत लोग करते हैं ऐसा, तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, ये भी आपके लिए चीज़ ठीक है। बट किसी ने आईटीआई रेगुलर से करी और उसके अलावा बीए बीएससी या जो भी चीज़ है वो भी रेगुलर से कर रखी है तो आपके लिए दिक्कत आएगी। अब ऐसा नहीं है जैसे आपने 2016 से लेकर 2019 तक कोई भी एक पढ़ाई करी है, उसके अलावा आपने दूसरी पढ़ाई 2017 से स्टार्ट कर दिया, यानी कोई सा भी दूसरा कोर्स 2017 से, तो मेरे प्यारे बच्चों साफ साफ ये दोनों एक दूसरे के साथ में लैब होंगे कि भाई ये दोनों एक साथ हुई हैं, तो आपके साथ दिक्कत बननी स्वाभाविक है। और ऐसा पहले हो चुका है। वैसे अगर मैं बात बताऊं तो मैंने कुछ लोगों से जो Railway संस्था में एक अच्छे लेवल पर है उनसे बात करी है, यार अगर ऐसा हो रहा है तो उसके इसमें बच्चे के साथ क्या होगा, तो उन्होंने कहा कि बहुत सारी कंडीशंस, मतलब जो वहाँ पर जब हम देखते हैं तो हम फर्स्ट प्रेफरेंस ये रखते हैं कि यार बच्चे ने इतनी मेहनत करी है तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इस तरह से प्रक्रिया को चलाते हैं कि बच्चे को ले लिया जाए, उसका भाई ठीक है उस पर आईटीआई है तो हम ले लेते हैं। पर कभी-कभी क्या होता है कि यार डिपेंड करता है जोन टू जोन, जहाँ पर बच्चा गया वो वहाँ पर जो लोग बैठे हैं उनकी सोच कैसी है। उन्होंने सोचा यार कि जैसे आपने डॉक्यूमेंट दिखाया, आपने आईटीआई भी दिखा दी, ग्रेजुएशन भी दिखा दी, जबकि आप आईटीआई के लेवल की जॉब की तैयारी कर रहे हो और आपने फॉर्म भरा और एग्जाम क्लियर कर लिया, आप दोनों अपनी सारी चीज़ें दिखा रहे हो, तो वहाँ पर शायद उनके दिमाग में क्या है, उस दिमाग के बेस पर वो अगर देखो दिमाग उनका ख़राब है तो आपको इस चीज़ पर हड़का देंगे और आपके साथ दिक्कत क्रिएट कर देंगे। सारा दिमाग डिपेंड करता है सामने वाला व्यक्ति जो आपके जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर रहा है उसका क्या चल रहा है दिमाग में। परंतु हाँ सच ये है कि है तो ये गलती, क्योंकि तभी वो आपको टोक पा रहा है, सही चीज़ों पे तो वो टोक ही नहीं सकते, ठीक है। अब अगर आपने कोई चीज़ ऐसी भी है कि भाई ठीक है 2018 में स्टार्ट करी और एक चीज़ 2016 से 2019 की चल रही है, तब भी आप एक दूसरे से ओवरलैप करोगे। एक चीज़ 2019 में ही है और 2019 में ही स्टार्ट कर रहे हो, अब ये चीज़ भी ओवरलैप कर सकती है कि 2019 में आप शायद अगस्त या सितंबर में सेशन खत्म हो रहा है और आपने यहाँ पे पहले एडमिशन ले रखा है, मतलब वो थोड़ा सा एक सोचने वाला मुद्दा है। बट ये कि हाँ दिक्कत तो दिक्कत ही आपके लिए है। तो अब अगर आप पहले से कर चुके हो भाई, अब ऐसा है अब तो उसे बदल नहीं सकते। मैं तो आगे वाले बच्चों के लिए कह सकता हूँ कि रेगुलर दो डिग्री एक साथ मत करना, परंतु जो फॉर्म भरने वाला उसने तो कर चुका है, अब उसको ये तो है नहीं वो चीज़ों को बदल सकता है, उसने तो कर लिया। और डिजी लॉकर में जैसा कि वो डॉक्यूमेंट वगैरह रखवाएंगे सारे सारे, तो आधार नंबर जाते वो आधार कार्ड डालेंगे, आधार कार्ड डालते ही आपका चिट्ठा पिट्ठा सारा सामने आ जाएगा, कितने इसने कोर्सेज कर रखे हैं, आईटीआई करके, ग्रेजुएशन करके, बीए बीएससी बीकॉम क्या क्या कर रखा है, बीएड कर रखे, क्या कर रखा है, सब आपका यहाँ पर लेखा जोखा आ जाएगा। तो अब क्या किया जाए, तो बच्चों उस केस में आप इतना कर सकते हो, अगर आप देखोगे तो आईटीआई बेस्ड पर बहुत सारी Railway की वैकेंसी निकलती है, तो जिस जिसने आईटीआई कर रखी है ना तो मैक्सिमम टाइम वो इन पर फोकस करे जो ये वाली वैकेंसी है। कुछ वैकेंसी जो ग्रेजुएशन बेस्ड वाली है उन्हें ना भरे तो ज़्यादा उसके लिए बेहतर होगा। रिस्क ले सकता है, भर के देख सकता है, बट एक मैं सुझाव दे रहा हूँ बस आपको कि आप ये कर सकते हो कि बस आईटीआई वाली बेस्ड वाली वैकेंसीज को भरिए, ये एक आपके लिए बेटर ऑप्शन रह सकता है। जहाँ क्योंकि देखिए ऐसा नहीं ग्रेजुएशन बेस्ड Railway की बहुत सारी वैकेंसीज नहीं निकलती, क्योंकि Railway एक टेक्निकल पार्ट है, सारी चीज़ टेक्निकली जुड़ी हुई है। जब ग्रुप डी सबसे छोटी जॉब टेक्निकल आईटीआई से लेकर ऊपर तक की बहुत अच्छे अच्छी जॉब आईटीआई, और यहाँ पर भी बहुत सारी जगह जो अंडर ग्रेजुएट जो ट्वेल्थ वाली है, यहाँ पर भी कुछ ऐसी पोस्ट है जहाँ पे आईटीआई मांगी जाती है। तो यहाँ तो वैसे भी दिक्कत नहीं आएगी, ग्रेजुएशन लेवल पे ही दिक्कत आएगी। तो बस इतनी वैकेंसी जो ये आठ एक हज़ार जो है, जो मैं अगर इसका नंबर बताऊँ, मैं आपको यहाँ पे नंबर इसका दिखाई देता हूँ, लीजिए, तो 8113 जो वैकेंसीज हैं, बस इसके लिए आपको थोड़ा सा दुख होगा। बट हाँ इसका मतलब देखो ऐसा भी हो सकता है कि आपकी किस्मत अच्छी रही, आप वहाँ पर गए, सामने वाले ने देखा भाई ग्रेजुएशन लेवल पर है, कोई दिक्कत नहीं है, ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट है, परंतु आपके डॉक्यूमेंट जैसे वो आधार कार्ड नंबर डालेगा आपको उसमें दिख जाएगा भाई इसने दो डिग्री एक साथ करी है। अब अगर उनके दिमाग में आ गया तो आपकी मेहनत पूरी धरी की धरी रह जाएगी। तो बेहतर मतलब आपके दो अब आपका वो रिस्क है, बट मैं आपको एक चीज़ सुझाव दे सकता हूँ कि भाई ये चीज़ है तो गलत ही, वो हो चुकी है, मैं आपको एक तरह डरा नहीं रहा हूँ, अब वो चीज़ हो गई हो गई, बट राय दे सकता हूँ कि भाई हम सही क्या कर सकते हो। सही तो मैंने आपको यही बताया कि ये कर सकते हो कि ठीक है आप इसमें से इन वाले पार्टों को फॉर्म भरते रहो, आईटीआई अगर आपने कर रखी है तो ये ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि आईटीआई से ज़्यादातर Railway की वैकेंसी निकल रही होती है। अब मेरे प्यारे बच्चों, बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर इतनी सारी वैकेंसीज निकली हुई हैं, सभी तरीके से हर तरफ से वैकेंसी वैकेंसी निकल रही है, ग्यारह हज़ार ये निकल गई, चालीस हज़ार एस एस सी जी डी वगैरह की निकल गई, तो सर अब हम करें क्या, हम कैसे तैयारी करें, क्या कर सकते हैं? और सर दिक्कतें भी बहुत है और घर पे पढ़ाई हो नहीं पा रही है और सर हमारे पास फीस भी नहीं है। भाई फीस एक मुद्दा है और मैं चाहूँगा हर स्टूडेंट तक इस Video को पहुँचा दीजिए जिसके पास फीस एक मुद्दा है, तो वो सिर्फ इतना करे, हमने एक गुरुकुल ओपन करा है, आप आइए हमारे पास, आपकी कोई भी फीस नहीं ली जाएगी। 15 सितंबर तक किसी भी बच्चे की, पहले 100 बच्चों की हम कोई फीस नहीं ले रहे। अब वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अच्छा रजिस्ट्रेशन घर बैठे बैठे भी इसमें कोई पैसा नहीं लगना, आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, अपनी सीट पक्की कर लो कि हम आ रहे हैं, पर 15 सितंबर से पहले, पर अकेले नहीं आना, गर्ल्स को पेरेंट्स के साथ आना है, बॉयज़ को भी पेरेंट्स के साथ ही आना है, क्योंकि आप यहीं हमारे पास रहोगे, हम आप यहीं पर आपके रह के ही आपको पढ़ाई करनी होगी, यहाँ कोई आपकी फ़ीस नहीं लगेगी, जो भी आपकी पढ़ाई होती है, जो हम आपको पढ़ाते हैं उसकी कोई आपसे चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। यानी कि जो पहले 100 बच्चे होंगे, अगर मैं उनकी बात करूं तो उनको हम मतलब जो भी एक तरह से ऐसा नहीं कोई फ्री में पढ़ा रहे हैं, जो हम फीस लेना चाहते हैं उस फीस को माफ़ कर रहे हैं अपनी जेब से, अपने खर्चे के ऊपर, कि कोई दिक्कत नहीं, जितने भी टीचर्स हैं हम अपनी जेब से उनको देंगे। तो ऐसा नहीं है कि कोई फ्री है ये आपके लिए चीज़, वो हम अपनी तरफ से बियर करेंगे, क्योंकि खर्चा तो होता ही है कोई भी संस्था चलाने में। बट आपके लिए ये फ़ायदा हो जाएगा कि पहले 100 बच्चों के लिए, इसका लॉजिक क्या है कि यार कि हम जब भी कोई मतलब मेरा ये मानना है कि हम जितना आपके लिए करेंगे उतना भगवान हमारे लिए हमेशा, आज तक भगवान ने मेरे साथ ऐसा करा है। तो पहले 100 बच्चे हैं, परंतु आना पेरेंट्स के साथ है, क्योंकि हम उनसे समझेंगे आप कितने अच्छे बच्चे हो, कैसे बच्चे हो और क्या आपके अंदर है वो आग की आप जॉब लेना चाहते हो। तो कोई भी ऐसा पहले 100 बच्चे 15 सितंबर तक जो आ जाएगा, 15 सितंबर के बाद नहीं, अब चाहे वो 90 रह जाए चाहे 80, वैसे तो 200-250 बच्चों के कॉल आ चुके हैं पहले ही, क्योंकि मैं बहुत दिनों से पहले से बताते हुए चल रहा था, बट मैं डेली बताऊंगा 15 सितंबर तक कोई आ जाता है, सारे आएंगे तो उसके बाद भी, बट उनकी फिर फीस लगेगी। ऐसा नहीं है कि सर 15 सितंबर के बाद आए तो, तो मेरे प्यारे बच्चों उसकी फीस लगेगी, वो तो कोई दिक्कत नहीं है, वो फीस के बिना पूरी संस्था नहीं चलाई जा सकती। हाँ, मैं कुछ लिमिट्स तक ही तो बच्चों के लिए कर पा सकता हूँ, क्योंकि आगे चीज़ों को रनिंग करने के लिए इतना बड़ा स्टाफ होता है। आप आओगे तो यहाँ पे देखोगे कि 60-70 लोग काम कर रहे होते हैं, अगर मिनिमम 20,000 भी मान लेते हैं, किसी की 50,000 मान लेते हैं, किसी 1 लाख सैलरी, तब भी आप देखोगे तो कम से कम 20-1 लाख का हर महीने खर्चा हो जाता है। परंतु देखिए वो पार्ट आपको नहीं सोचना, आपको अपनी सिर्फ पढ़ाई करनी है, आपको नहीं सोचना सर का क्या खर्चा है, क्या घाटा है, क्या फ़ायदा है। भगवान अगर मैं आपके लिए करूँगा तो भगवान खुद मेरे लिए हर चीज़ का प्रबंध कर देता है, वो हर बार मेरे साथ जीवन में ऐसा होता है। तो पहले 100 बच्चों के लिए हम कर रहे हैं, अब आपको उसके लिए क्या करना है, ये हमने गुरुकुल ओपन कर रखा है, आपके बहुत बेहतरीन बेहतरीन यहाँ पे टीचर्स होंगे, ठीक है। अच्छा, इसके साथ साथ ये पूरा एक कॉलेज भी हमने ले लिया है, जिसके अंदर हम ये सभी कोर्सेज आपके लिए B Ed, B P Ed, B A, D pharma, M Ed, D L Ed, M A, B S C करा रहे हैं। इसी कॉलेज में हम गुरुकुल भी ओपन करा है। गुरुकुल यहीं ओपन करने का रीज़न सिर्फ इतना था यहाँ मुझे पता है कि वो बहुत सारे बच्चे मुखर्जी नगर जैसी नई नई चमक धमक वाली जगह जाना चाहते हैं, पर वहाँ घुटन है, वहाँ जीवन नहीं है। वहाँ पे बच्चा घुट घुट के जी रहा है, एक किचन जितनी जगह में सो रहा है या फिर रह रहा है, और वहीं पर ज़िंदगी वहीं से गया बाहर गया, फिर चार लोगों को बीड़ी सिगरेट पीते देखता है और उसी तरह की दिनचर्या वो जी रहा होता है, और जिसकी वजह से उसके बस पैसे खर्च हो रहे होते हैं पर वो कुछ बन नहीं पा रहा है। आपने देखा होगा आपके आस पड़ोस में बहुत सारे मुखर्जी नगर होकर आ गए पर उनका कुछ नहीं हुआ। ये संस्था यहाँ ग्रीनरी है, यहाँ पर आप आराम से देखोगे बहुत ही ज़्यादा हरियाली है, खुला वातावरण है आराम से, और जो टीचर मुखर्जी नगर में उनसे अच्छे टीचर आपको यहीं मिल जाएंगे। भाई हमारे साथ तो दुनिया जुड़ना चाहते हैं। मुखर्जी नगर के बड़े बड़े बिजनेसमैन टाइप कहते हैं आइए सर प्लीज़ एक कोचिंग यहाँ खोल दीजिए मुखर्जी नगर में, परंतु मुद्दा दूसरा है ना, पैसा देखिए हर किसी को कमाना है, पैसे के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे कि वहाँ रोज़ कहीं आग लग रही है, कभी कुछ हो रहा है, तो अगर कोई भी ऐसी चीज़ वहाँ दुर्घटना होती है तो ज़िंदगी भर उस दुख के साथ तो नहीं जिया जा सकता। तो इसलिए ऐसी जगह चुनिए जहाँ पे खुद भी मन लगेगा मेरा, ठीक है। तो आप इस तरह से ये सभी कोर्सेज हैं। तो अब आपके लिए सबसे ईजी कि हाँ भाई आप कम से कम गूगल फॉर्म का तो रजिस्ट्रेशन कर दीजिए, जिससे कि हाँ भाई कहीं ना कहीं आपने मैसेज कर दिया था और बच हमारी टीम को आपको कॉल करेगी और आप उन्हें कंफर्म कर देना हम आ रहे हैं, कब आ रहे हैं। पंद्रह तारीख से पहले पहले जो आना चाहता है वो आए और उन सौ बच्चों की फीस माफ़ होगी। आप ईमेल आईडी पे गूगल फॉर्म कमेंट बॉक्स में नाम बताना, अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पे अपना स्टेट बता देना और किस वाले, जैसे आपको अगर कॉलेज में एडमिशन लेना है तो D pharma, B Ed, D El Ed, M Ed, B P Ed, B A, B S C, M A. देखिए ये तो कॉलेज के कोर्स है, इनकी तो फीस है जो हर जगह चल रही है उससे कम फीस है पर वो चलेगी। पर जो हम सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो वो पहले सौ बच्चों की सरकारी नौकरी की तैयारी करनी है गुरुकुल से, तो पहले सौ बच्चे फ्री हैं, तो आप इस पर भी क्लिक कर सकते हो। हमारी टीम आपको कॉल करेगी और आपको बता देगी और आप उन्हें सारी इन्फॉर्मेशन दे देना कि हम कब कब आ रहे हैं। पेरेंट्स के साथ प्लीज़ ज़रूर आएँ, क्योंकि बड़ों का आशीर्वाद भी मिल जाएगा, साथ में उनसे मिलना हो जाएगा और मैं समझ पाऊंगा कि वो कितना चाहते हैं कि आपसे आप कितना बन पाओ या आप उनके लिए कितना करना चाहते हो पेरेंट्स के लिए। बहुत ज़रूरी होता है कभी कभी कुछ मीटिंग्स करना बड़ों के साथ। ठीक है गाइस, तो मिलते हैं फिर, देखते हैं कौन कौन आना चाहता है। अगर कोई जैसे कि इस पे ना करे तो इस पे सीधा सीधा वो कर, क्या करे, नंबर पे व्हाट्सअप कर दे, या toptak गुरुकुल आगरा, ये संस्था हमारी आगरा में है, या सिंपल toptak गुरुकुल आप आगरा सर्च करोगे, toptak गुरुकुल आगरा, तब भी आपको हम गूगल पे मिल जाएंगे, सीधा उसके थ्रू भी आप डायरेक्ट आ सकते हो। ठीक है गाइस, ओके, आपको सारी बातें समझ आ चुकी होंगी। इस Video को अपने दोस्तों तक शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत, लव you सभी को।